पिछले दो साल से अपने गेहूँ खरीद लक्ष्य से पीछे रह रही केंद्र सरकार इस बार नई रणनीति बना सकती है, ताकि कम से कम इस बार लक्ष्य पूरा हो सके। गरीबों को मुफ्त अनाज वितरण के लिए केंद्र को बफर स्टॉक में पर्याप्त गेहूँ की जरूरत है। ऐसे में बताया गया है कि केंद्र ने मध्य मार्च से पहले गेहूँ खरीदने की योजना बनाई है। इस साल वो अधिकतम अनाज खरीदना चाहता है। ऐसा माना जा रहा है कि केंद्र गेहूँ खरीद के अपने बुनियादी ढांचे को तैयार रखेगा ताकि जब भी फसल बाजार में आने लगे, किसान उसे बेच सकें। केंद्रीय खाद्य मंत्रालय द्वारा इस महीने राज्यों के खाद्य सचिवों की एक बैठक बुलाने की संभावना है ताकि गेहूँ की खरीद फरवरी से शुरू होने पर तैयारी का आकलन किया जा सके। इस बीच कृषि मंत्रालय ने 2023 से 24 के लिए गेहूँ उत्पादन का लक्ष्य 114 मिलियन टन निर्धारित किया है। इस बार यह टारगेट पूरा हो सकता है, क्योंकि अभी तक गेहूँ को लेकर मौसम अनुकूल है। यही नहीं, इस बार गेहूँ का रकबा सामान्य क्षेत्रफल 307.32 लाख हेक्टेयर से अधिक हो चुका है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के अनुसार 29 दिसंबर 2023 तक 320.54 लाख हेक्टेयर में गेहूँ की बुवाई हो चुकी है। हालाँकि यह 2022 की इसी अवधि के मुकाबले 4.04 लाख हेक्टेयर कम है। वहीं अगर गेहूँ उत्पादन के आंकड़ों पर निजी क्षेत्र और सरकार के बीच मतभेद है। पिछले साल सरकार ने दावा किया था कि 2022 से 23 में गेहूँ का उत्पादन 2021 से 22 के 107.74 मिलियन टन से बढ़कर 110 मिलियन टन से अधिक हो गया है। लेकिन निजी क्षेत्र ने इसे 105 मिलियन टन से अधिक नहीं बताया था। उत्पादन के आंकड़ों और अंतर्राष्ट्रीय हालात को देखते हुए गेहूँ के दाम में उतार चढ़ाव होता है। यहाँ यह भी गौर करने वाली बात है कि केंद्र ने महँगाई को काबू में रखने के लिए गेहूँ के export पर 13 मई 2022 से रोक लगाई हुई है और फिलहाल यह रोक हटने का कोई अनुमान नहीं दिखाई दे रहा है। दरअसल पिछले साल से गेहूँ की महँगाई को देखते हुए सरकार open market sale scheme OMSS ले आई थी। एक फरवरी 2022 से इसकी शुरुआत हुई थी। सरकार पहले ही इस स्कीम के तहत काफी सस्ते दाम पर खुले बाजार में 55 लाख टन से अधिक गेहूँ बेच चुकी है। यही नहीं, इस साल 31 मार्च तक कुल 101 लाख टन गेहूँ बेचने को तैयार है, ताकि गेहूँ और आटा की कीमतें कंट्रोल में रहें। आपको बता दें कि इस स्कीम के तहत एफसीआई ने नीलामी के लिए गेहूँ का आरक्षित मूल्य दो हज़ार एक सौ उनतीस रुपये रखा था। उसके मुकाबले औसतन दो हज़ार एक सौ इक्यासी रुपये प्रति क्विंटल के दाम पर बिक्री हुई थी। हालाँकि स्टॉक सीमा पर सरकार की ओर से अस्पष्ट संकेत हैं। पता नहीं चल रहा है कि स्टॉक लिमिट को 31 मार्च के बाद बढ़ाया जाएगा या नहीं। ऐसे में व्यापारी और उद्योग जगत इस साल गेहूँ खरीदने में जल्दबाजी नहीं करेंगे। सामान्य तौर पर गेहूँ की खरीद अप्रैल से शुरू होती है। इस साल के लिए गेहूँ की MSP दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल तय की गई है।
यानी सरकार इसी दाम पर किसानों से गेहूं खरीदेगी। लेकिन मध्य प्रदेश और राजस्थान में बीजेपी ने गेहूं पर बोनस देकर उसे दो हज़ार सात सौ रुपये पर खरीदने का वादा किया था। अब दोनों में बीजेपी की सरकार आ गई है तो इन दोनों सूबों में नया रेट मिलने का अनुमान है। ऐसे में खरीद की रणनीति बनाना आसान नहीं होगा। इसे लेकर दूसरे राज्यों के किसानों में असंतोष भी हो सकता है।